Aryan की यात्रा की शुरुआत। नमस्कार। आज हम एक मज़ेदार यात्रा पर जाएंगे, जिसमें हम मिलेंगे Aryan नाम के एक छोटे लड़के से। वह गर्मियों की छुट्टियों में भारत के अलग अलग राज्यों की खोज में निकला है। यह कहानी Aryan की पहले दिन की है, जब वह Rajasthan की रंग बिरंगी संस्कृति, खाने और ऐतिहासिक स्थलों का अनुभव करने जाएगा। Aryan के साथ हम नए दोस्त बनाएंगे, खूबसूरत जगहों को देखेंगे और भारतीय संस्कृति के बारे में जानेंगे। अगले कुछ दिनों में वह Rajasthan, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक जैसे कई राज्यों की यात्रा करेगा। तो तैयार हो जाइए Aryan के साथ इस रोमांचक यात्रा पर जाने के लिए। आइए शुरू करते हैं Aryan की यात्रा का पहला दिन Rajasthan से। अपनी गर्मियों की छुट्टियों में भारत के विभिन्न राज्यों की यात्रा पर निकलने वाला था। यह यात्रा उसे देश की संस्कृति, खानपान और विविधता को समझने का अवसर देने वाली थी। पहले दिन Aryan की यात्रा की शुरुआत Rajasthan से हुई। सुबह सुबह उठते ही उसने अपनी मां से विदा ली और अपने पिता के साथ जयपुर की फ्लाइट पकड़ ली। जब Aryan जयपुर हवाई अड्डे पर उतरा तो उसे Rajasthan की गर्मी और ठंडी हवाओं का अनोखा संगम महसूस हुआ। हवाई अड्डे से बाहर निकलते ही उसने चारों ओर ऊंट गाड़ी, पारंपरिक पोशाकों में लोग और किले देखे। उसके पिता ने उसे जयपुर के मशहूर हवामहल की ओर ले जाने का वादा किया था। रास्ते में वे रंग बिरंगी बाजारों से गुजरे, जहां पारंपरिक राजस्थानी कपड़े, जूतियां और गहने बिक रहे थे। Aryan ने अपनी मां के लिए एक सुंदर राजस्थानी दुपट्टा खरीदा और अपने लिए एक छोटी सी पगड़ी भी ले ली। हवामहल पहुंचते ही Aryan की आंखें चमक उठीं। महल की खिड़कियां, जो हवा के साथ खेलती थीं, उसे एक जादुई दुनिया का अनुभव करा रही थीं। उसके पिता ने उसे बताया कि इस महल का निर्माण राजा सवाई प्रताप सिंह ने किया था ताकि महल की महिलाएं बाहर की दुनिया को देख सकें, बिना किसी की नजरों में आए। महल की सैर के बाद Aryan और उसके पिता ने Rajasthan का मशहूर खाना चखा। उन्होंने daalbaati चूरमा खाया, जिसे Aryan ने पहले कभी नहीं खाया था। उस मिठास और तीखे स्वाद का अनोखा मिश्रण उसे बहुत पसंद आया। दोपहर बाद वे आमेर किले की ओर बढ़े। किला पहाड़ी पर स्थित था और वहां तक पहुंचने के लिए उन्हें ऊंट की सवारी करनी पड़ी। Aryan के लिए यह ऊंट की पहली सवारी थी और वह बहुत उत्साहित था। किले के अंदर पहुंचते ही उन्हें Rajasthan के राजाओं और रानियों की कहानियां सुनने को मिली। Aryan को राजा मानसिंह की वीरता और आमेर किले की स्थापत्य कला के बारे में जानकर बहुत अच्छा लगा।
शाम के समय वे चोखी धानी पहुंचे, जहां राजस्थानी लोक संगीत और नृत्य का आयोजन हो रहा था। Aryan ने वहां पारंपरिक नृत्य देखा और लोक संगीत का आनंद लिया। वह बच्चों के साथ घूमता, खेलता और Rajasthan की संस्कृति में पूरी तरह डूब गया। रात को जब वे होटल लौटे तो Aryan की आंखों में उस दिन की सारी यादें ताज़ा थीं। उसने अपने बिस्तर पर लेटकर सोचा, यह तो बस शुरुआत है। अगले कुछ दिन और भी रोमांचक होंगे। Rajasthan की यह पहली यात्रा Aryan के दिल में हमेशा के लिए बस गई।
अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो कृपया हम।